Hello everyone, welcome back to my kitchen. आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं Red Sauce Pasta बनाने की रेसिपी, जिसे बनाना काफ़ी ज़्यादा आसान है। आप इसे मात्र 10 मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक बर्तन में हम पानी गर्म करेंगे और पानी में एक अच्छा सा उबाल आने देंगे। फिर हम इसमें एक चम्मच तेल और एक चम्मच नमक डालकर इसे मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें macroni ऐड कर देंगे। यहाँ पर मैंने डेढ़ कप macroni ली है। आप यहाँ पर कोई भी Macaroni pasta या फिर कोई भी और पास्ता यूज कर सकते हैं। अब इसे डालने के बाद एक बार हम मिक्स कर लेंगे और हाई फ्लेम पर इसे पकने देंगे। macroni को हम अच्छे से पका लेंगे। इसे आप ओवर कुक नहीं करें, बस 80% तक आप इसे पका लें और उसके बाद हम इसे छान लेंगे। तो यहाँ पे जो पास्ता है वो अच्छे से पक चुका है। अब हम इसे छान लेंगे और इसका पानी अभी हमें बचा के रखना है। पानी को हम दो चीज़ों में यूज करेंगे। तो पहले इसे छान लें और थोड़ा सा पानी हम इसमें लगभग दो कलछी हम पानी निकाल के साइड में रख लेंगे और बाकी पानी में हम इसमें ही टमाटर को बॉयल करेंगे। इसके लिए आपको अलग से पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी पानी में हम टमाटर को ब्लांच कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो बड़े साइज़ का टमाटर लिया है, जिसमें मैंने हल्का सा कट का निशान लगा दिया है। अब यहाँ पर हम इसमें चार से पाँच सूखी लाल मिर्च डालेंगे। अगर ज़्यादा तीखी मिर्च हो तो आप उसका बीज निकाल लें। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो टमाटर है इसे मैंने पाँच से छः मिनट तक उबाल लिया है, जिससे जो टमाटर है वो हल्के से सॉफ्ट हो जाते हैं और इसका छिलका भी आसानी से निकल जाता है। तो यहाँ पर इसका छिलका निकाल के इसे थोड़ा सा चॉप करके मैंने ब्लेंडर जार में डाला है। साथ ही मैंने यहाँ दो चम्मच फ्रेश दूध की मलाई ली है। अब इसके साथ ही हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। इसे हम एकदम स्मूथ ग्राइंड कर लेंगे। इस तरह से जो पास्ता है वो बहुत ही ज़्यादा क्रीमी बनता है। अब हम एक कढ़ाई में एक चम्मच तेल और एक चम्मच बटर ऐड करेंगे और इसे हल्का सा ही गर्म करेंगे। फिर हम इसमें बारीक चॉप किया हुआ एक चम्मच लहसुन ऐड कर देंगे और इसे थर्टी सेकेंड के लिए कुक कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें एक प्याज ऐड करेंगे। इसमें जो लहसुन है उसकी क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा डलती है, जिससे इसमें बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। तो लहसुन को हल्का सा भुनने के बाद इसमें हम एक मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज ऐड कर देंगे और इसे भी हल्का सा ही भून लेंगे। ये जो सारा प्रोसेस है वो एकदम हम हाई फ्लेम पर ही करेंगे, क्योंकि जो भी हम इसमें वेजिटेबल वगैरह ऐड करेंगे वो सारे क्रंची रहने चाहिए। अब हम इसमें थोड़ी सी हरी धनिया की डंडी काट के ऐड कर देंगे और इसे मिक्स करके इसमें हम वेजिटेबल ऐड करेंगे। तो यहाँ पे आप जो भी सब्जियाँ हो आपके घर में वो यूज कर सकते हैं। यहाँ मैंने थोड़ी सी शिमला मिर्च, बीन्स, बॉयल किए हुए कॉर्न और थोड़ा सा गाजर लिया है। ये सारी सब्जियाँ बच्चों को ज़्यादा पसंद आती हैं। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ कोई भी वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हैं। अब सब्जियों को भी हम हल्का सा ही मिक्स कर लेंगे लगभग एक मिनट के लिए। फिर हमने जो टमाटर का पेस्ट बना के रखा था वो इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से चला देंगे। साथ ही हम इसमें नमक डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे।
अब इन सभी चीज़ों को हम हल्का सा ड्राई कर लेंगे। इसके साथ ही हम एक अलग पैन में एक चम्मच बटर डालेंगे और बटर डालने के बाद जब ये हल्के से मेल्ट हो जाएँगे तब हम इसमें एक चम्मच ओरिगैनो, आधे चम्मच Chilli flex और आधे चम्मच हम इसमें काली मिर्च का पाउडर ऐड कर देंगे और इसे हल्का सा मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से इसमें बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है। और अब हमने जो पास्ते को बॉयल करके रखा था वो इसमें ऐड कर देंगे और बस हल्का सा टॉस कर लेंगे। इस तरीके से जो macroni है ना वो पूरी तरह से एकदम अलग-अलग हो जाती है और इसका टेस्ट भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो बस इसे एक मिनट के लगभग हल्का सा मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसे तुरंत ही हमने जो ग्रेवी बना के रखी है उसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। तो बस इसे हल्का सा टॉस कर लें इस तरीके से। इसमें बहुत ही अच्छी सी इस समय खुशबू आ रही है। आप बनाएंगे ना तो आपको खुद ही पता चलेगा। तो बस ये अच्छे से मिक्स हो चुकी है तो हम इसे साइड में रख लेते हैं और जो हमारी ग्रेवी है उसे एक बार चेक कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये भी अच्छे से ड्राई हो चुकी है। अब हम इसमें एक चम्मच Tomato ketchup ऐड करेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। और इसे मिक्स करने के बाद जो हमने पास्ते को हल्का सा टॉस करके रखा है वो इसमें ऐड कर देंगे। इस तरीके से जो पास्ता है ना वो बहुत ही ज़्यादा क्रीमी और टेस्टी बन के तैयार होता है। तो बस पास्ते को डालने के बाद इसे एक बार हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद अगर आपको मिक्सचर थोड़ा ज़्यादा ड्राई लगे तो यहाँ पे जो हमने पास्ते में से पानी बचा के रखा था वो यहाँ पे ऐड कर देंगे। और इसके साथ ही हम इसमें एक चम्मच pasta sauce ऐड कर देंगे और इसे मिक्स कर देंगे। ये ऑप्शनल है, आप इसके बिना भी बना सकते हैं, उससे भी इसका टेस्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है। तो बस इसे मिक्स कर लेंगे और यहाँ पे हम इसमें थोड़ा सा चीज़ भी ऐड करेंगे। चीज़ को भी आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं या फिर उसके बिना भी बना सकते हैं, पर चीज़ बच्चों को ज़्यादा पसंद आती है इसलिए मेरे पास था तो मैंने ऐड कर दिया। थोड़ा ही मैंने इसमें चीज़ ऐड किया है। और फिर चीज़ को डालने के बाद एक बार फिर से हम इसे चला देंगे ताकि जो चीज़ है वो अच्छे से मेल्ट हो जाए। और बस ये बन के तैयार हो चुका है। ये जो पास्ता है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होता है और बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। बहुत बच्चे ऐसे होते हैं जो टमाटर नहीं खाते हैं, लेकिन अगर आप इस तरीके से बना के देंगे तो उन्हें पता भी नहीं चलेगा कि आपने इसमें टमाटर ऐड किया है। वो एकदम मज़े ले लेके खाएंगे। तो आप भी एक बार इस तरीके से पास्ता ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। साथ ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.